हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल online chemistry में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कोलाइडी विलयन बनाने की bredig arc method, है ना। bredig arc method या bredig arc vidhi के बारे में आज हम पढ़ेंगे। डायग्राम भी इसका देखेंगे, अच्छे से क्लियर हो जाएगा आपको, है ना। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के बाद में हम यूनिट सेवन के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे, है ना। ये यूनिट फाइव का लास्ट लेक्चर होने वाला है आज का। इसके बाद में यूनिट सेवन पढ़ेंगे हम, है ना, क्योंकि यूनिट सिक्स जो है वो आपके सिलेबस से रिड्यूस हो गई है, उसके क्वेश्चन आंसर आपके एग्जाम में नहीं आएंगे, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं bredig arc method में जो थ्योरी लिखी हुई है वो क्या है। लिखा है कि यह कोलाइडी विलयन बनाने की विद्युत परिक्षेपण विधि है, है ना। देखिए वर्ड आ गया है विद्युत, यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड तो कंपलसरी है, विद्युत परिक्षेपण विधि है। तो देखिए विद्युत का मतलब विद्युत प्रवाहित कैसे करेंगे, जब दो इलेक्ट्रोड होंगे एनोड और कैथोड, तो उनके द्वारा ही विद्युत प्रवाहित की जाएगी। तो डायग्राम में भी आप देख रहे होंगे धातु के इलेक्ट्रोड लिए हुए हैं दो, है ना। तो लिखा है कि यह कोलाइडी विलयन बनाने की विद्युत परिक्षेपण विधि है जिसके द्वारा स्वर्ण, रजत और कॉपर आदि धातुओं का कोलाइडी विलयन बनाया जाता है, है ना। गोल्ड का, सिल्वर का और कॉपर का, इन धातुओं का कोलाइडी विलयन बनाया जाता है, ठीक है। अब आगे लिखा है कि इस विधि में, अब यहाँ पे प्रोसीजर क्या है वो देखना है हमें, कि इस विधि में धातु के दो इलेक्ट्रोडों को द्रव माध्यम यानी कि सोल में लगाया जाता है। डायग्राम में भी देखिए साथ साथ में आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा, है ना। देखिए ये धातु के जो दो इलेक्ट्रोड है इनको द्रव माध्यम, ये जो सोल है इसमें लगाया गया है, है ना। यहाँ पर लिखा है ये सोल, तो द्रव माध्यम सोल में दो इलेक्ट्रोडों को लगा दिया है। इन इलेक्ट्रोडों से विद्युत प्रवाहित करने पर विद्युत आर्क उत्पन्न होता है। इन दो इलेक्ट्रोडों के द्वारा जब विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे तो यहाँ पर देखिए विद्युत आर्क उत्पन्न होता है, है ना। लिखा भी है यहाँ पर कि धातु के द्वारा जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो विद्युत आर्क उत्पन्न होता है, ठीक है, विद्युत आर्क उत्पन्न होता है, तो इसीलिए इसको bredig arc vidhi कहते हैं, है ना। आर्क उत्पन्न होता है इसलिए, तो विद्युत आर्क उत्पन्न होता है जिससे धातु के परमाणु बाधित होते हैं एवं आपस में मिलकर हिमकारी मिश्रण यानी कि बर्फ में संघनित हो जाते हैं, है ना। देखिए जो धातु के इलेक्ट्रोड हैं इनके जो परमाणु होते हैं, धातु के परमाणु वो बाधित होते हैं, तो बाधित होकर आपस में मिलकर संघनित हो जाते हैं हिमकारी मिश्रण में, है ना। लिखा है यहाँ पर कि परमाणु बाधित होते हैं एवं आपस में मिलकर हिमकारी मिश्रण यानी कि बर्फ में संघनित हो जाते हैं। यहाँ पर ये जो धातु के दो इलेक्ट्रोड हैं इनके जो परमाणु है, धातु के परमाणु, ये बाधित होते हैं जब विद्युत धारा प्रवाहित होती है और विद्युत आर्क उत्पन्न होता है तो, है ना। तो बाधित परमाणु क्या करते हैं, आपस में मिलकर संघनित हो जाते हैं। कहाँ पर संघनित होंगे, यहाँ पर बर्फ में, हिमकारी मिश्रण जो है या बर्फ जो है इसमें संघनित हो जाते हैं और फिर क्या करेंगे, कोलाइडी कणों में परिवर्तित हो जाते हैं। यहाँ पर इस हिमकारी मिश्रण में या इस बर्फ में संघनित हो जाते हैं और कोलाइडी कणों के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। ठीक है, तो ये सिंपल सी bredig arc method है कोलाइडी विलयन बनाने के लिए। और इससे किसके कोलाइडी विलयन बन सकते हैं? गोल्ड के, सिल्वर के और कॉपर के। ठीक है, स्वर्ण, रजत और कॉपर के कोलाइडी विलयन इस विधि के द्वारा बनाए जा सकते हैं। कौन सी विधि? bredig arc vidhi। ठीक है, तो आई थिंक आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ में अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। और अगर आप पहली बार इस चैनल पर आकर वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियोज़ आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके। चलिए मिलते हैं अब यूनिट सेवन के लेक्चर्स में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच, जय हिंद।